हेलो एवरिवान कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करती हूं सभी लोग अच्छी हूंगी तो आज मैं पॉलेथीन से जोड़े कुछ ऐसे जरूरी है आपके साथ शेयर करी हूं जिससे आपका जंजट हो जाएगा एक दम खतम एक से बढ़कर एक आइडियाज हैं तो वीडियो क पूरा देखेगा पसंद आए तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों को जरूर शेयर कीजिगा तो चलिए फटा फट से शुरू करते हैं कहां पर देखिए पॉलेथीन को मैंने लिया है और पॉलेथीन को हमें इस तरह से कट कर लेना है मतलब उपर साइड है ना वहां से हम कट कर लेंगे और जो साइड है ना इसकी साइड से भी हम इसको कट कर देंगे तो यह देखिए मैं जिस तरह से काट रही हूँ आप देख लीजिए और बाकी जो तीन पॉलेथीन रखा है ना उसको भी हम इसी तरह से कट कर लेंगे तो यह देखिए फ्रेंट्स बिल्कुल इस इस तरह से इसके उपर रख देंगे तो यह देखे एक यहां पर रख देंगे और एक पॉलथीन को हम उठाएंगे वो इसके उपर रख देंगे और क्या करेंगे चाहें आप सिलाई लगा लिजे या फिर पिन वगर हैं आपके पास तो पिन लगा लिजे जैसे मैं इसके लगाईएगा अब देखिए दूसी पॉलिथीन है ना इसको हम उपर इसके चिपका देंगे मतलब सिल देंगे या फिर जो काटे लगाना है तो बो लगा लीज़े यह देखिए इस तरह से रखना है और बिल्कुल जैसे हमने नीचे किया था ना सेम उसी तरह से यहां पर भी पिन लगा देंगे तो यह देखिए तीनों जो पॉलिथीन थी उन्हें मैंने इस तरह से जो है पिन लगा दिया है और जो उपर का कपड़ा बचा है इस तरह से कोई भी पुराना आपके पास हैंगर पड़ा हो उसमें आप इस तरह से फिक्स कर दीजे अब यहां पर भी आ इस तरह से आप रख देंगे तो आपकी जो जूते चपल है इधर उदर फैले हुए भी नहीं रहेंगे तो यह देख सकते हैं यहां पर मैं दो रख रही हूं तो यह देखिए दूसरा भी मैं इसके उपर रख देती हूं और इसी तरह से जो मैंने तीन पॉलिथीन लगाई नीची भी मैंने जो तो पॉलिथीन लगाई थी उसमें भी मैंने जूते रखती हैं बहुत ही अच्छा लगता है साथी बिल्कुल भी धूल वगरा इसमें नहीं लगती है और जब भी आपको निकालना हो बहुत ही असानी से आप इसे निकाल सकते हैं तो बेकार पड़ी प काम करना होता है जैसे कपड़े धुले होते हैं या कोई भी काम पोछा लगाना होता है तो आपने देखा होगा हमारी जो सॉक्स हैं वो गीले हो जाते हैं तो ऐसा क्या करें हम जिससे हमारे सॉक्स गीले ना हो और हमारा काम भी हो जाए तो इसके लिए चोट असर ट्रिक बता दीजिए का कभी-कभी आपने देखा होगा हमारा जो डस्ट पिकर होता है हम उसमें कोई भी कूड़ा बगारा उठाते हैं तो बहुत ज़्यादा वो गंदा हो जाता है तो इसके लिए एक ट्रिक बता रही हूं आपको क्या करना है पॉलिथीन को ले लेना है और पॉलिथीन चार दिन के बाद इस पॉलिथीन को आप चेंज कर दीजे है ना तो इससे आपका डस्ट पिकर गंदा भी नहीं होगा और आपको धुलने की जरूद भी नहीं पड़ेगी या फिर आप एक काम और कर सकते हैं जो हमने गीठा लगाई है ना इस तरह से कूड़ा चड़ा ली पिकर है कितना साफ है कई वर क्या होता है हम जब आलू लेके आते हैं तो नए आलू को हम छीलते हैं तो आपने देखा होगा हमारे हातों में लाल लाल से निसान पड़ जाते हैं जो देखने में बहुत ज़दा खराब रहते हैं लगते हैं तीन या चार दिन तो आप मान ल तो इस तरह से polythene का यूज़ करके आप अपने हाथों को भी बचा सकते हैं और अपनी सब्जी बगरा भी काट सकते हैं तो ये लेजे हो गया ना आपका घंटों का काम मिन्टों में तो चलिए अगला ट्रिक देखते हैं कई बार हम सब्जी बगरा लाते हैं तो आपने देखा होगा हमारे हाथ में अगर कट लग जाए या ठंडी बहुत हो तो हमें उसे धुलने में बहुत ज़दा परिशानी होती है ठंडे पानी में हाथ डालने का मन नहीं करता है तो इसके लिए भी आप यूज कर सकते हैं पॉलिथीन को किस तरह से यूज करेंगे दिखाती हूँ ये देखे फ्रेंट्स मैंने इसमें पानी डाला है और पानी डालने के बाद हाथों में पहननी है ये पॉलिथिन बस पॉलिथिन से आप अच्छे से इसको साफ कर लिजे और इसको अलग वर्तन उसमें निकालते जाएए मैं थोड़ा सा करके दिखा रही हूं आपको इसी तरह से धेर सारी सब्जी आप थोल सकते हैं है ना कभी कभी चोट लग जाते है हाथ में या ठंडा बहुत पानी होता है तो इस तरह से देखे मैंने इसको साफ कर लिया और अभी मैं आपको पॉलतिन खोल कर अपने हाथ देखाऊंगी यह देखे मैं यहाँ पर इसको खोल देती हूं और आप हाथ देखे बिल्कुल सूखे होंगे यह देखे आप लोग बिल्कुल सूखे हाथ है हमारे है ना तो इस ट्रिक का यूज़ करके आप अपने हाथों को बचा सकते हैं चाहें आपके हाथ में चोट आपको क्या करना है पॉलिथीन को लेना है और लेना है वैसलीन तो यहाँ पर थोड़ी सी वैसलीन ले लेती हूं और अच्छे से हमें क्या करना है एडी पर ठीक है जहां भी आपकी फटी होई एडी है या पैर फट रहे हूं अच्छे से पर इसको लगाने के बाद आपको क्या करना है पॉलिथीन को पैरों में पहन लेना है इससे क्या होगा जो वैसलीन है वो अच्छे से अपना काम करेगी ठीक है जितने भी फटीवी एडे वगएरा है उसमें अच्छे से समाएगी उपर से आपको क्या करना है सॉक्स पहन लेना है जिससे हमारा सॉक्स है खराब भी नहीं होगा और अच्छे से हमारी वैसलीन वी जो है हमारे पैरों में एब्जॉर्ब हो जाएगी यह देखिए मैं यहाँ पर अपने बेटे के लिए पहना कर आपको दिखा रही हूं यह देखिए इस तरह से आपको सॉक्स को चढ़ा लेना है अब देखिए आपकी जो प मिक्सी है ना ऐसे ही धूल गंदगी खाती रहती है कभी कबर नहीं होता तो इस तरह की पॉलिथिन को आप क्या कीजे इसके ऊपर इस तरह से ओढ़ा दीजे आप देखिए यह आपका मिक्सी कबर बन जाएगा कोई भी धूल गंदगी इसके अंदर नहीं आएगी तो इसी मिला बगएरा में रख दीजे आप देखेंगे बिल्कुल यह सुरक्षित रहीगी कई बार चूडी बगएरा हम पहनते हैं तो आपने देखा होगा बहुत ज़दा टाइट होती हैं वो हमारे हातों में अच्छे से नहीं आती हैं हाथ छिल जाते हैं तो इसके लिए भी प्राम से छोटी से छोटी चूड़ी चड़ा सकते हैं यह देखें मैंने पॉलेथीन को अपने हाथों पे चड़ा लिया है और बस हम क्या करेंगे यह जो चूड़ियां है इनको इस तरह से नीचे करते जाएंगे तो आप देख पा रहे होंगे कितने आसानी से जो है बॉटल लिए बॉटल इस तरह की हम ले जाते हैं गर्मी आने वाली है तो पानी वगारा के लिए बैग में डाल लेते हैं लेकिन कभी-कभी यह लीक हो जाती है और हमारा सारा बैग बींग जाता है अब देखे मैंने यहाँ पॉलथीन ली है पॉलथीन को इस तरह से हम कट कर लेंगे और अपनी बोटल को अच्छे से पहनाने के बाद इसका ठकन बंद कर देंगे बस यह इतने टाइट से लग जाएगा कि आप इसको इस तरह से डाल दे भी देंगे ना अपने बैग वेगरा में डाल देंगे तो पानी इसका बिल्कुल भी निकलने वाला नहीं है होली आने वाली है तो आपने देखा हुगा इस तरह की बड़ी बड़ी पॉलेथिन तो हमारे पास रहती हैं तो इनका भी आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं आप ना क्या कीजिए इस तरह की जो पॉलेथिन इने फेकिये मत इने रख लीजिए पापड बनाने के काम यह बहुत अच्छे से आती है जब आप इसमें पापड बगारा बनाएंगे तो देखेंगे बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं और किसी कपड़े बगारा पे आप चिपकाएंगे ना तो पापड देखेंगे छोडाने में बहुत ज्यादा मुस्किल होती है पीछे से प वीडियो में बाइ फ्रेंड और थेक्स पर वाचिंग बाइ